दोस्तों नमस्कार, प्रणाम, अभिवादन स्वीकार करें। शुरू करते हैं आज की बड़ी खबरें। सीएम शिवराज ने अपने कैबिनेट में इन फैसलों पर लगाई है मुहर। तो चलिए देखते हैं सारी खबरें विस्तार से। यदि आपको खबरें पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और इसी प्रकार की खबरों के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि अगला वीडियो आपको शीघ्रता से मिले। खबरें पूरी पाने के लिए वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। सीएम शिवराज सिंह चौहान ने कोरोना संक्रमण की समीक्षा बैठक में लिए हैं बड़े फैसले। उन्होंने कहा है कि विवाह कार्यक्रम में अधिकतम 100 से ज़्यादा व्यक्ति शामिल नहीं हो सकते, वहीं अंतिम संस्कार में 50 व्यक्ति सम्मिलित हो सकेंगे। सीएम शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि सिनेमा घरों का संचालन 50 फीसदी क्षमता के साथ किया जा सकेगा। अब वहीं रेस्टोरेंट अब शत प्रतिशत क्षमता से संचालित किए जा सकेंगे और बाजार रात 10 बजे तक खुले रहेंगे। तो इस प्रकार से कोरोना संकट के दौरान अब थोड़ी ढील दी गई है, जो कि राहत की खबर है। वहीं अगली जानकारी है, एशिया का सबसे लंबा ट्रैक अब बनने जा रहा है मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश के पीथमपुर में एशिया का सबसे लंबा ट्रैक बनने जा रहा है। इंदौर में 308 किलोमीटर की स्पीड से मुड़ती हुई सुपर कार अब तक सिर्फ जर्मनी, इटली और अमेरिका में ही थी, लेकिन अब यह मध्य प्रदेश के इंदौर में बनने जा रही है। 2960 एकड़ में बने इस ट्रैक से प्रदेश और देश में ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री को रफ्तार मिलेगी। आप देख सकते हैं इस प्रकार का ट्रैक है। मैं आपको थोड़ा बड़ा करके बता देता हूँ। फोटो में इस प्रकार से ट्रैक दिख रहा है। यदि आप फेस टू फेस देखेंगे तो बहुत ही सुंदर लगेगा। <clears throat> वहीं अगली जानकारी है, सीएम शिवराज सिंह चौहान ने फैक्ट चेक पोर्टल किया है लॉन्च, लेकिन इस पर कांग्रेस ने तंज कस दिया है। कमलनाथ बोले हैं, जनता को मालूम है फैक्ट, आप अपनी सरकार का भविष्य देखिए। प्रदेश सरकार द्वारा आज फैक्ट चेक पोर्टल का शुभारंभ किया गया है। यह पोर्टल आमजन को भ्रामक खबरों तथा अफवाहों के संबंध में वास्तविक जानकारी देने का कार्य करेगा। आप देख सकते हैं, आप भी जा सकते हैं इस फैक्ट चेक पे। उसके लिए आपको fact check dot M P info dot O R G पर जाना होगा, तो आपको इस प्रकार की खबरें मिल जाएगी। तो इसमें आपको भ्रामक खबरों की जानकारी की वास्तविकता मिल जाएगी। तो इस पर कमलनाथ ने बड़ा तंज कसा है। शुरू किए गए पोर्टल पर कांग्रेस ने कसा है तंज। राजनीति में जनहित के लिए शुरू की जाने वाली योजनाएं भी राजनीति की भेंट चढ़ जाती है। ऐसा लगता है कि विपक्ष का काम योजना की घोषणा होते ही उसके खिलाफ तत्काल कमेंट कर देना है, ये जाने बिना कि योजना का जनता को कितना लाभ होगा या नुकसान। ताज़ा मामला शिवराज सरकार की फैक्ट चेक पोर्टल योजना का है। इसका शुभारंभ किए हुए अभी कुछ ही घंटे हुए, लेकिन इस पर कोई फैक्ट चेक भी नहीं हुआ है। इस पर सरकार ने किसी खबर की पुष्टि भी नहीं की, लेकिन यह जानकारी सामने आई और कांग्रेस ने योजना पर तंज कस दिया। पूर्व सीएम एवं प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष कमलनाथ ने फैक्ट चेक पोर्टल को लेकर सीएम शिवराज सिंह चौहान को निशाने पर लिया। कमलनाथ ने कहा कि जनता को फैक्ट मालूम है, आप अपनी सरकार का भविष्य चेक कीजिए। तो इस प्रकार से तंज कसा है। आप सभी समझ सकते हैं कि यह तंज योजना की शुरुआत होते ही इस प्रकार से आना सही है या गलत।
वहीं अगली जानकारी है, जनसंख्या नियंत्रण कानून बनाने की हो रही है मांग। भोपाल के विधायक रामेश्वर शर्मा ने सीएम शिवराज सिंह चौहान से मांग की है कि मध्य प्रदेश में जनसंख्या नियंत्रण कानून बनाया जाए। भोपाल के हुजूर क्षेत्र से भाजपा विधायक रामेश्वर शर्मा ने सीएम शिवराज सिंह चौहान को पत्र लिखकर मध्य प्रदेश में जनसंख्या नियंत्रण कानून लागू करने की मांग उठाई है। विधायक शर्मा ने पत्र में कहा कि जनसंख्या नियंत्रण कानून देश की आवश्यकता है। मध्य प्रदेश की सुरक्षा तथा आर्थिक सुधार के लिए यह भी आवश्यक है कि जनसंख्या नियंत्रण कानून लागू किया जाए। वहीं अगली जानकारी है, कोरोना का प्रकोप घटते ही सैर सपाटे पर निकले हैं लोग, लेकिन आप सभी को ध्यान रखना है कोरोना अभी गया नहीं है। कोरोना गाइडलाइन का जरूर पालन करें यदि आप सैर सपाटे पर जाते हैं। वहीं अगली जानकारी है, सरकारी स्कूलों में शुरू हो गई है ऑनलाइन पढ़ाई, लेकिन बच्चों को अभी तक नहीं मिली है किताबें। इस पर सरकार को संज्ञान लेना चाहिए, स्कूल विभाग को संज्ञान लेना चाहिए। ऑनलाइन कक्षाओं के साथ साथ बच्चों को किताबें भी दे तो उनकी पढ़ाई आसानी से होगी। वहीं अगली जानकारी है, मध्य प्रदेश शिक्षा मंडल बोर्ड द्वारा हाई स्कूल सर्टिफिकेट परीक्षा का रिजल्ट आज शाम चार बजे घोषित किया जाएगा। तो आप वेबसाइट पर जाकर के अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। वेबसाइट है W W W dot M P B S C dot nic dot in. इस पर जाकर के आप आज शाम चार बजे अपना रिजल्ट देख सकते हैं। वहीं अगली जानकारी है, पूर्व कृषि मंत्री सचिन यादव जी ने ऊर्जा मंत्री प्रद्युम्न सिंह तोमर को पत्र लिखकर घरेलू एवं सिंचाई बिजली बिल माफ करने की मांग की है। उन्होंने लिखा है कि जहां जनता के सौ दो सौ रुपये बिल आते थे, अब वे बिल एक हज़ार दो हज़ार रुपये आ रहे हैं। बिजली कंपनियां किसानों एवं आमजनों को बिना रीडिंग लिए अधिक बिल भेज रही है और वे बिल अब हजारों में आ रहे हैं। इस पर सरकार को संज्ञान लेना चाहिए। उन्होंने पत्र में लिखा है कि जहां किसान, मजदूर और मध्यम वर्गीय गरीब परिवारों का बिजली बिल सौ से दो सौ रुपये तक आता था, आज वह हज़ार से दो हज़ार रुपये पहुंच गया है। किसान एवं गरीब आमजन बिजली बिलों का भुगतान करने की स्थिति में नहीं है। महंगी बिजली से किसानों, मजदूरों और मध्यम वर्गीय गरीब परिवारों की कमर टूट गई है। आज बिजली बिलों में भारी बढ़ोतरी के कारण गरीब वर्ग अंधेरे में रहने को मजबूर है। इस पर सरकार को संज्ञान लेना चाहिए। उन्होंने कहा है कि मेरा अनुरोध है कि लॉकडाउन के दौरान बिजली बिल माफ़ करते हुए बढ़ी हुई बिजली की दरों को कम करने का निर्देश देने का कष्ट करें। सचिन सुभाष यादव। तो इस प्रकार से पूर्व कृषि मंत्री सचिन यादव जी ने ऊर्जा मंत्री प्रद्युम्न सिंह तोमर को पत्र लिखकर बिजली बिल माफ़ करने की मांग की है। अब देखते हैं यह बिजली बिल मांग के लिए जो पत्र जारी हुआ है यह कब तक सीएम शिवराज सिंह चौहान तक पहुंचता है और इस पर क्या कार्रवाई होती है।
वहीं इस पर पूर्व सीएम दिग्विजय सिंह ने कहा कि बिजली के बिल जमा मत करना, वसूली वालों को यह दिखा देना, क्योंकि पिछली बार जब शिवराज सरकार सत्ता में नहीं थी, सीएम शिवराज सिंह चौहान सरकार में नहीं थे, तब सीएम शिवराज सिंह चौहान ने यह कहा था कि यदि बिजली के बिल ज़्यादा आते हैं तो आप जमा मत करना, लाइन काटी तो मैं आऊँगा जोड़ने के लिए। उसी पर तंज कसते हुए पूर्व सीएम दिग्विजय सिंह ने कहा है कि इस बार अब जो आपके बिजली बिल ज़्यादा आ रहे हैं, बिजली बिल आपको नहीं देना है, वसूली वालों को यह दिखा देना, पूर्व सीएम ने यह कहा था। तो इस प्रकार से राजनीति में तंज कसाकसी चल रही है, जिससे आम जनता को फायदा होगा। वहीं अगली जानकारी है, मध्य प्रदेश को अब लंबी बारिश का इंतजार करना होगा। हमें भिगाने वाले बादल अब गुजरात चले गए हैं। अब यहाँ पर केवल हवा बची है और वह हवा गर्मी बनाए हुए हैं। जिस सिस्टम से पूरे मध्य प्रदेश में झमाझम बारिश होने वाली थी, वह काफ़ी तेज़ से मूव करके गुजरात पर छा गया है। इसकी वजह हवा की दिशा और तापमान में बढ़ोतरी है। यही कारण है कि इंदौर सहित पूरे प्रदेश में एक साथ घटाएँ छाकर बरस नहीं सकी। आधा जुलाई बीतने को आया है, लेकिन अभी भी बारिश टुकड़ों में हो रही है। एक और सिस्टम 18 से 19 जुलाई को बंगाल की खाड़ी में बन रहा है। इससे झमाझम की आस बनी हुई है। मौसम विभाग ने 11 जुलाई से प्रदेश भर में अच्छी बारिश की संभावना जताई थी, लेकिन बारिश तो हवा में उड़ गई। मौसम एक्सपर्ट का कहना है कि तापमान में बढ़ोतरी के साथ हवाओं की गति और बदलती दिशा के कारण बारिश एक जैसी नहीं हो पा रही है। अभी कुछ दिन पूरे प्रदेश में बारिश तो होती रहेगी, लेकिन वह भी टुकड़ों में होगी। वहीं मौसम वैज्ञानिक ए के शुक्ला ने कहा कि कम दबाव का एक क्षेत्र बंगाल की खाड़ी में बन रहा है, वह क्षेत्र 18 से 19 तारीख को बन सकता है। इससे दो सिस्टम और बनेंगे जो मौसम को प्रभावित करेंगे। वहीं मौसम एक्सपर्ट डीपी दुबे ने बताया कि पूरे प्रदेश को पानी तो मिलेगा, लेकिन अभी झमाझम बारिश की संभावना ज़्यादा नहीं है। इसका कारण बंगाल की खाड़ी में जिस सिस्टम से प्रदेश को भिगोने की संभावना बनी थी, वह काफ़ी तेज़ी से मूव करके गुजरात की ओर चला गया है। दो दिन पहले यह मानसून झारखंड के ऊपर था, अब यह मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ को क्रॉस करके गुजरात पर चले गया है। अब यह गुजरात में बरस रहा है। अभी यह सिस्टम कमज़ोर हो गया है। 18 से 19 तारीख के बीच में वापस प्रदेश में झमाझम बारिश हो सकती है। तो इस प्रकार से चार से पाँच दिन का अभी हमें और इंतज़ार करना होगा। हालाँकि बोई हुई फसलों को बहुत नुकसान होगा यदि अभी पानी छिटपुट नहीं आया, हल्की बौछारें नहीं हुई तो बोई हुई फसलें को नुकसान हो सकता है। किसानों के चेहरे पर नाराज़गी झलक रही है। हालाँकि भगवान से यही प्रार्थना है कि थोड़ी बहुत बरसात कर दे, हर ज़िले में बरसात कर दे ताकि किसानों को राहत मिल सके।
वहीं अगली जानकारी है, मुख्यमंत्री कोविड 19 बाल योजना के अंतर्गत अभी तक 736 बच्चों को योजना का लाभ मिला है, जिनको उन्नीस लाख अस्सी हज़ार रुपये की राशि ऑनलाइन ट्रांसफ़र की गई है। तो अच्छी बात है, गुड न्यूज़ है। वहीं मुख्यमंत्री कोविड 19 अनुकंपा नियुक्ति योजना के तहत 238 आवेदकों को नियुक्ति आदेश जारी कर दिए गए हैं और 604 आवेदन अभी प्रक्रिया में हैं, उन पर कार्रवाई चल रही है। यह योजना बहुत अच्छी योजना है। हालांकि जो कोविड मृत व्यक्ति थे उनके लिए यह योजना लाई गई थी, उनके परिवारों के लिए यह योजना लाई गई थी, जिससे उनके परिवारों को राहत मिल सके। वहीं अगली जानकारी है, मंत्री परिषद के महत्वपूर्ण निर्णय। सीएम शिवराज सिंह चौहान ने अपने मंत्रिमंडल में बहुत महत्वपूर्ण निर्णय लिए हैं। वो निर्णय है, भोपाल गैस पीड़ित विधवाओं को सामाजिक पेंशन योजना के अतिरिक्त एक हज़ार रुपये मासिक पेंशन दी जाएगी। इस पर प्रस्ताव पारित हो गया है। वहीं इंदौर विकास प्राधिकरण द्वारा प्रेस कॉन्फ्रेंस में समाचार पत्रों को दी गई भूमि अब 2007 की दरों पर फिर से दी जाएगी। जो समाचार पत्र संचालित हो रहे हैं उन्हें ही इसका फायदा मिलेगा। इस पर डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा गृह मंत्री हैं जो मध्य प्रदेश शासन के, उन्होंने कैबिनेट फैसलों के बारे में जानकारी दी है। तो चलिए देखते हैं गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा जी को लाइव।
कैबिनेट के आज निर्णय में इंदौर विकास प्राधिकरण द्वारा जो प्रेस कॉम्प्लेक्स था, पत्रों को जो भूमि आवंटित थी, उसमें जो प्रेस चल रही हैं उन प्रेसों को कंटिन्यू करने के लिए पुराने दर पर 2007 के दर पर देने का मध्य प्रदेश की कैबिनेट ने तय किया। भोपाल गैस त्रासदी में दिवंगत व्यक्तियों की जीवित विधवाओं के लिए सामाजिक पेंशन योजना के अतिरिक्त एक हजार रुपया पेंशन दिए जाने की स्वीकृति आज मध्य प्रदेश कैबिनेट के द्वारा प्रदान की गई है। यहाँ मैं यह कहना भी प्रासंगिक समझ रहा हूँ कि इसमें वित्त विभाग की आपत्ति के बाद भी मुख्यमंत्री के जी के द्वारा स्पष्ट निर्देश और घोषणा के पालन में यह कार्रवाई आज की गई।
तो इस प्रकार से जानकारियाँ थी। यदि आपको जानकारियाँ पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और यदि आपने वीडियो पूरा देखा है तो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि वे भी जानकारियों से अपडेट रहें और जानकारियों का लाभ ले सकें। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं सर अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।